अस्सी चुटकी नब्बे ताल रगड़ के बीड़ा मुंह में डाल, अस्सी चुटकी नब्बे ताल रगड़ के बीड़ा मुंह में डाल, तो फिर बीड़े का देख कमाल, तू फिर बीड़े का देख कमाल।
खुश हो गया तू?
खुश हो गया तू? बारहवीं पास बीए फेल, तूने अपनी पचास कर ली, मेरी बबरों के बारे में नहीं सोचा, ये आदमी टॉस क्यों नहीं जीत रहा, शान मसूद, ये सब ख्याल मेरी बबरों के दिल में आ रहे हैं। तुम लाइक सब्सक्राइब करके जल्दी जल्दी आ जाओ। मेरी बबरो आज ब्रायन लारा का रिकॉर्ड तोड़ते तोड़ते चूक गई है। तुम लोगों को मैच तो देखना आता नहीं है भाई यार।
जिम्बाबर उर्फ काली पहाड़ी का नेवला, उस जहरीले नेवले के लिए, उस सांप के लिए जिसने पाकिस्तान की टीम को ऐसा डसा है कि पाकिस्तान की टीम को खत्म, तबाह बर्बाद करके रख दिया।
एक्चुअली गलती मेरी गलती मेरी बबरों की नहीं है, गलती है ये बांग्लादेश की। यार एक बात बताइए भाई लोगों, इंसानियत के नाते क्या बबरों को आउट वो ना करें तो चल नहीं सकता था उनका काम? नहीं मतलब यार वहां पे कोई भी जाके पचास कर रहा है, कोई भी जाके साठ सत्तर कर रहा है, कोई भी सेंचुरी कर देता है। क्या बांग्लादेश को घंटे के किंग को इतना रिस्पेक्ट तो देना नहीं चाहिए था क्या? लेकिन भाईजान ये दे नहीं रहे हैं रिस्पेक्ट बिल्कुल भी। देखिए जिस भाई ने मैच देख लिया है बहुत अच्छा, जिसने मैच नहीं देखा है अभी मैं रूबरू करवाता हूं तुम सब भाइयों को। पाकिस्तान में भूखी नंगी कौम में भाई बहुत ही खुशियां दौड़ पड़ी थी जब बाबर तीस रन पार कर गया था। कमेंट्री का लेवल ये है, और मुझे याद करवाना, ये मैं जो सारा हाल तुम्हें बताऊंगा ना, तो आ, वो ड्रॉ ड्रॉ के लिए जा रही थी पाकिस्तान, पिल गई। 99% मैच वो ड्रॉ था, लेकिन पाकिस्तान है कि मानती नहीं है। एक तो इनको ग्रीन टोपा देने की पता नहीं ऐसी क्या पड़ी है, कौन सा इनको अंदर से कीड़ा काट रहा है, ये इतने उतावले क्यों हैं ग्रीन टॉप के लिए, मुझे नहीं पता भाई। लेकिन वो मैच चलो ये पिल गए, एक जीरो से ये पीछे हो गए, मतलब वन जीरो वन से वो बांग्लादेश जो है वो मतलब एक मैच जीत के वो आगे हो गए, ठीक है, ये पीछे हो गए जीरो वन से, ये मतलब सीरीज अभी चल रही है पाकिस्तान के हिसाब से। अब ये मैच अगर ड्रॉ हो गया तो भाई सीरीज जीत रही है बांग्लादेश। लेकिन आज जो इन्होंने करतूत करी है, ये पाकिस्तान ने जो करतूत करी है भाई, इसके हिसाब से लगता है कि ये मैच शायद ड्रॉ ना हो। ये भैंस की आंख चार दिन में भी रिजल्ट प्रोड्यूस कर देंगे गंदा खेल के। काम तो बहुत तगड़ा करा है आज पाकिस्तान ने, है ना। देखो जो अप्रिशिएट करने वाली बात है वो करना पड़ेगा। पूरी रात बैठ के, पूरी रात बैठ के बबरों ने ग्राउंड सुखाया भाईजान।
तुम्हें लग रहा है ना कि वो रन नहीं बना रहा, आईसीसी से बात चल रही है उसकी, वो कह रहा है 25 रनों को 50 कंसीडर किया जाए और 50 को 100 कंसीडर किया जाए। बचपन में नहीं होता था, 25 ओवरों में बैट उठा देते थे बच्चे, तो वो उस हिसाब से हाल है भाई, मतलब उस तरीके का। हालांकि बबरो, ये जो 5-7 लोग देखने आए थे, ये भी बबरो को ही देखने आए थे, बाकी तो वही कुछ नहीं। वो सोफा तो घर पे जाके भाई बच्चे खिला रहा है, वो पी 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 वाले खिलौने दबा रहा है, इधर बांग्लादेशियों ने मेरी बबरो को दबा दिया। टॉस मैंने कहा था, मैंने कहा टॉस जीत जाए किसी तरीके से बांग्लादेश, हालांकि उसका एडवांटेज उठा नहीं पाई बांग्लादेश, क्योंकि यार पहले ओवर में विकेट गिर गया। उसके बाद देखो इतनी लंबी पार्टनरशिप हुई, और देखो नलायकी का आलम देखना, नलायकी का आलम देखो, इनकी सोच देखो, ये कहां मरते हैं। सबको लग रहा है ना कि बांग्लादेश बड़ी आउटस्टैंडिंग क्रिकेट खेल रही है। जी घंटा आने दो इंडिया, जरा इनको बताते हैं उसके बाद।
तालियां एक एक महान प्लेयर उर्फ जिम्बाबर उर्फ काली पहाड़ी का नेवला, उस जहरीले नेवले के लिए, उस सांप के लिए जिसने पाकिस्तान की टीम को ऐसा डसा है कि पाकिस्तान की टीम को ख़त्म, तबाह बर्बाद करके रख दिया।
वाह।
आज इतनी ज़्यादा देर तक मेहनत मशक्क़त करता रहा और जैसे ही टी होने वाली थी उससे चंद लम्हा पहले शाकिब आया, उड़ा के ले गया। 77 रन बॉल्स पे, 77 रन तो वो खैर क्या बनाएगा, ज़िंदगी में नहीं बनाए, लेकिन 77 बॉल्स पे 31 रन, ठीक है। और इस सीरीज में आप देख लीजिए Pakistan vs Bangladesh जीरो पे आउट हुआ, फिर दोबारा जीरो पे आउट होने वाला था, वहां पे 20 रन बना के गया, जब कैच छूट गई तो 20 रन बना लिया, और आज 31 रन बना के गए हैं बाबर जिम जिम्बा जिम्बू, ये बंद दरवाजा के काली पहाड़ी के नेवले और वीराना की जैस्मिन के कातिल Babar Azam.
ले ले नींबू।
और देखिए आप सेशन दो में बने हैं 30 ओवर में 84 रन और 4 विकेट्स आ चुकी हैं, पांच विकेट डाउन हो चुका है पाकिस्तान, तकरीबन 180 रन इन्होंने बनाए हैं। मामला इनका बहुत ही खतरनाक तरीके से खत्म होते हुए नजर आ रहा है अभी। अब मैं पूछना चाहता हूं जो जो जिम्बू को बड़ा सपोर्ट करते हैं, भैया पंद्रह इनिंग्स हो चुकी हैं ये जिम्बू को नींबू नचोड़ते हुए क्रीज के ऊपर, और कैसा आउट हुआ है आज देखा है आपने? टेल एंडर की तरह बॉल ही नहीं नजर आई इसको, सीधी सीधी खेल रहा है, वहां पे गिर गया, पीरी पैड पे लग गई, मतलब रिव्यू लेने के लायक भी नहीं था, इतना प्लम था शाकिब की बॉल पे, ठीक है ना।
फ्रंट फुट की बॉल है।
तो भाई आप इस काली पहाड़ी के नेवले से अब आप पूछें कि भाई रन बनाने कब है? शाहीन को तो ड्रॉप कर दिया, नसीम को भी ड्रॉप कर दिया, ये कब ड्रॉप होगा? अब ये ड्रॉप होगा अगर पाकिस्तान ये मैच भी हार जाती है कि तो क्या Babar Azam ड्रॉप होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? भाई सैम अयूब रन मार गया, शान मसूद रन मार गया, पिछले मैच में रिजवान के रन है, सऊद शकील के रन है, हर बंदा रन मार रहा है, सिर्फ एक जिम्बा जिम्बी जिम्बू क्यों नहीं मार रहा रन? ये बताओ आप। पंद्रह इनिंग हो गई आज की मिला के, पचास रन नहीं है इस आदमी के, फिफ्टी रन, और एट होम खेल रहा है वर्सेस बांग्लादेश। यार इसका न्यूजीलैंड में क्या हाल होगा, इसका इंग्लैंड में क्या हाल होगा, इसका ऑस्ट्रेलिया में क्या हाल होगा, ऐसे तो पाकिस्तान में नहीं खेला जा रहा, इतनी फ्लैट ट्रैक पे नहीं खेला जा रहा, सीधी सीधी बॉल ये मिस कर रहा है।
इसको समझ में नहीं आ रही कि फ्रंट फुट पे खेलूं कि बैक फुट पे खेलूं, खेला कैसे, बिल्कुल सीधी बॉल को मिस कर गया। बेसिकली बात ये है ना, सईम अयूब गंदी shot, Shan Masood across the line, फिर ये आप देखो सऊद शकील ये भी अक्रॉस द लाइन, लेकिन Babar Azam भाई तेरी गैरत कब जागेगी, तू रन कब बनाएगा, कब बनाएगा भाई रन?
यार आगे वाली बॉल थी पीछे घुस गया।
यहां पे लोग अपने घुटनों में इंजेक्शन मार मार के तुम्हारी टीम के लिए खेल रहे थे, तूने अपनी टीम के गलों में इंजेक्शन मार रखे हैं भाई, हो क्या रहा है, कर क्या रहा है तू भाई? और आप ये यकीन माने जब वो आउट हुआ है, विजुअल आया गिलेस्पी का और शान मसूद का, शान मसूद खिलखिला के हंस रहा है, वो कह रहा है भाड़ में गया मैच, ये जो पीठ पे खंजर भोंकने वाली पार्टी है, कम से कम इसके रन नहीं बने तो मेरी कप्तानी तो सेफ हो गई भाई। तो पाकिस्तान की टीम में हर बंदा सिर्फ अपने लिए सोचता है कि अपना काम बनता, भाड़ में जाए जनता, अपने रन बनाओ, अपनी पोजीशन पहले सेव करो, क्योंकि ऐसे काले सांप नेवले बैठे हुए हैं जिसने शाहीन अफरीदी को नहीं बख्शा, मेरे को क्या बख्शेगा भाई। एक बात बताओ, शाहीन अफरीदी को आपने नॉन परफॉर्मेंस में बाहर करा, उसने पहली इनिंग में 29 रन बनाए थे, बाबर ने पूरे मैच में मिलकर 20 रन बनाए थे, फिर भी बाबर खेल रहा था।
हाँ।
अब क्या बाबर को ड्रॉप करोगे कि नहीं करोगे?
बिल्कुल करना
अभी भी उसके रन नहीं आ रहे हैं। सईम अयूब कप्तान शान मसूद ने भी प्रेशर के बावजूद रन मार दिए, इस आदमी के रन कब आएंगे? अब ये बाहर होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
बिल्कुल, और रन आना ना बिल्कुल होना चाहिए।
होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए जी? Well played Babar, 31 run आपने बनाए, Good Babar.
Thank you so much.